हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब आशा करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे मैं आर्थी आप सभी का अपने परिवार फिसिक्स को रुपर हार्दिक स्वागत करती हूँ जहां पर आप सभी पढ़ रहे हैं ग्रेजुएशन के लिए फिसिक्स, केमिस्ट्री और मैच्स मैच्स चल रहा है आपका अपनी आप्लिकेशन फिसिक्स को रुपर तो आज की क्लास है B.A.C. 3rd Year के स्टूडेंट्स के लिए जिसमें आपकी बुक चल रहे है Organic Chemistry और Organic Chemistry में लास्ट रेंट पर हमने हमारे एक टॉपिक कम्प्लीट किया था थायोफीन जो आपका Chapter 3 जो आपको Heterocyclic Compounds है न उसका एक टॉपिक है तो आज हम इसमें डिसक्स करने वाले है पायरॉल के बारे में तो पायरॉल की structure कुछ इस तरह क्यों होती है तक बहुत बार हम पायरॉल की structure बना चुके है तो आप पायरॉल के methods of preparation उसकी physical properties, chemical properties और uses के बारे में हम आज डिसक्स करने वाले है तो देखें सबसे पहले method of preparation में first method मैंने यहाँ पर लिखा है bone oil bone oil यह bone वही bone है जो आप समझ रहे हैं जो हड़ियां होती है न वो वाला oil अब देखो यह कैसे बनाया जा सकता है देखो पायरॉल is naturally present in bone oil bone oil के अंदर पायरॉल जो होता है naturally present होता है हमें उसके लिए कुछ होर mix करने की जरूरत नहीं होती है पायरॉल बनाने के लिए लेकिन पायरॉल को bone oil से निकालने के लिए हमें काफी सारे methods को follow करना पड़ता है देखें जैसे देखो bone oil के साथ साथ इसमें chlorophyll, hemocyanin और drugs जैसे आपके cocaine और heroin होते हैं उनमें भी pyrol present होता है इनमें क्या होती है having ring structure having pyrol in it इनके पास भी जो cocaine और heroin होते हैं उनके पास भी ring structure जैसे पायरॉल के अंदर होती है ठीक इस तरह से ऐसी present होती है ठीक है बट पायरॉल is obtained mainly by the distillation of bone oil of animal byproducts एनिमली byproducts से क्या मतलब है देखो तो आप समझ गए कि यह distillation से बनाया जाता है distillation से bone oil का distillation करते हैं सबसे पहला step जो हम follow करेंगे वो करेंगे distillation किसका bone oil का यह bone oil है क्या देखो जो एनिमली byproducts होते हैं जैसे horn और hoof horn hoof क्या है जैसे गाएं भैस होती है उनके सींग होते हैं वो horn और जो उनके खूर होते हैं वो hoof कहे जाते हैं तो horn और hoof में present होता है pyrol naturally तो इनका हम करते हैं distillation these products have been distilled between 100 to 150 degrees celsius temperature 100-150 degrees celsius temperature के बीच हम इनका distillation करेंगे तब impure pyrol बनेगा फिर उसके बाद हम क्या करेंगे इस impure pyrol में से impurities हटाएंगे और यहां से pure pyrol all obtain करेंगे लेकिन वो कैसे it has been treated with concentrated H2SO4 concentrated H2SO4 मिलाएंगे इसमें जिससे हमारा moisture और alkaline impurities हमारी remove हो जाएंगे फिर इसके बाद अभी भी आपका pyrol pure नहीं बनाए इसके बाद हम क्या करेंगे इसमें बहुत छोटी से quantity में koh मिलाएंगे koh मिलाने पर जो आपकी excess quantity में और जो बची कुछी acid की impurities है वो आपकी remove हो जाएंगी acid की impurities remove हो जाएंगी अगर हम acid मिलाते हैं तो कौन सी impurities remove होती है basic और अगर base मिलाते हैं तो कौन सी impurities remove होती है, acidic, ठीक है, but pyrol will convert into its potassium salt, यहाँ पर pyrol में, जब हमारे जो देखो, पहले तो हम इसमें concentrated res2SO4 मिला दिया, जिससे alkali की और moisture remove हो गया, फिर उसके बाद acidic impurity को remove करने के लिए base मिला दिया, फिर base मिलाने के बाद pyrol नहीं बनता, यहाँ से pyrol का potassium salt बन जाता है, और फिर उसका हम steam distillation करते हैं, जिसके बाद हमें pure pyrol मिलता है, ठीक है, तो यह है first method, bond oil से बनाने का, यहाँ पर आप चाहो तो steam distillation दिखा सकते हो, potassium salt का steam distillation कैसे बताओगे, steam distillation में कुछ नहीं होता, बस आपको क्या मिलाना होता है, water मिलाना होता है, देखो, यह होता है आप आपका pyrol का potassium salt, इसमें आप मिलाओगे H2O, steam distillation कर रहे हैं तो vapor phase में, या फिर steam, steam या vapor, reaction करोगे, यहाँ से क्या बन जाएगा, आपका pyrol बन जाएगा, यहाँ से कोच आपका remove, ठीक है, चलिए, यह हो गई आपकी पहला method of preparation, फिर उसके बाद second है, acetylene से बनाएंगे इसको, जैसे acetylene से हमने थायफीन बनाया था, ठीक, इसी तरह से इसको भी बनाएंगे, लेकिन इसमें थूड़ा सा change है, क्यों थायफीन में क्या था, आपका sulfur था, और इसमें आपका NH present है, तो हमें उन चीजों को लेकर भी तो सारी चीज़े सोच के, जब method of preparation करने होते हैं, CH triple bond CH, इस बार acetylene में क्या मिलाएंगे हम, ammonia मिलाएंगे, NH3 क्योंकि हमें NH की जरूरत है, और हम यहाँ पर क्या मिलाएंगे, AL2O3 मिलाएंगे, और temperature कितना रहेगा, 300 degree Celsius, और कितने molecule लेकर reaction होगी आपके, 2 molecules लेकर reaction होगी, यहाँ से, आप देखना, reaction में किस तरह से, यहाँ पर यह react करेगा, देखो, यह आपका dissociate करेंगे, हम NH में और H2 में dissociate करेंगे, जिसमें आपका NH यहाँ पर जुड़ जाएगा, और H2 gas remove हो जाएगी, जैसे पहला था, बिल्कुल ऐसी, लेकिन पहले method में हमने acetylene में क्या मिलाया था, H2O मिलाया था, लेकिन इस बार हम क्या मिला रहे है, NH3 मिला रहे है, ठीक है, तो यहाँ से आपका क्या बन जाएगा, acetylene से pyrol बन जाएगा, CH, यह CH double bond, और इससे कौन जुड़ेगा, NH जुड़ेगा, ठीक है, और यहाँ पर remove क्या होगी, H2 gas remove हो जाएगी, यह बन गया आपका, acetylene से pyrol, clear है, next method की तरफ चलिए, method number 3, succinamide से, from succinamide, succinamide क्या होता है आपका, देखे, succinamide कुछ इस तरह से होता है, CH2, CH2, और यह आपका जुड़ा होता है, यहाँ पर CO, इन दोनों कॉर्णर्स पर, और यह आपका यहाँ पर जुड़ा होता है, N, H, यह होता है, आपका succinamide, ठीक है, आप देखे, reaction किस तरह से होगी, इसमें क्या करना पड़ेगा, इसमें हम मिलाएंगे, zinc powder, क्या मिलाएंगे, zinc powder मिलाएंगे, zinc powder मिलाएंगे, और थोड़ा सा गरम करेंगे इसको, तो आपका यहाँ से देखो, यह जो यहाँ पर आपक के present है, यह, यह आपके oxygen के साथ remove होंगे, कैसे, बताओ कैसे, आप देखो, एक बार बताओ आप मुझे, यहाँ से तो आप H उठा लोगे, यहाँ से oxygen उठा लोगे, वैलनसी कैसे complete होगे, और जिंक powder का क्या होगा, तो देखो, यहाँ से यह जो आपके oxygen है, यह remove होते हैं, देखो, कैसे remove होंगे यह, यहाँ से आपके bonds dissociate होते हैं, कैसे देखो, यह आपका carbon double bond oxygen के साथ जुड़ा होता है, यह वाला bond dissociate होगा, यह वाले bond dissociate होंगे, यह वाले और जब यह वाले bond dissociate होंगे, तो इस पर oxygen पर कैसा आएगा, negative, carbon पर positive आएगा, ठीकी सी तरह से, जब हम यहाँ पर क्या करेंगे, H ions remove करेंगे, किस तरह से, देखो, यहाँ पर ऐसे है यह, जब हम यहाँ से H positive ion remove करेंगे, देखो, इस पर आ रहा है negative, इस पर आ रहा है positive, क्या होगा यहाँ से, यह वाला negative, यह वाला positive bond बना लेगा, यह वाले A के छी धर आ जाएगा, इस वाले bond से जड़ जाएगा, और यह वाले oxygen, zinc के साथ चला जाएगा, समझ में आगे इतनी बात, देखो, कैसे बन जाएगा फिर यह, C, H, single bond, C, H, double bond, C, H, यह वाला A, H, और इसे यह NH तो ऐसा का ऐसी जुड़ा हुआ है, और remove क्या होगा, आपका 2ZN और zinc oxide यहाँ से remove हो जाएगा, clear है, यह हो गया आपका third method of preparation, bond दिखाना चाहते हो तो दिखा सकते हो, वरना ऐसी लिख सकते हो direct, ठीक है, चलिए, screenshot लीजी अब इसका, फिर next करेंगे, furan से, furan से prepare करेंगे हमारा pyrol, next देखो, यह मेरे ख्यास से fourth है, four point है यह, देख लेना, अपना series डाल लेना, अपना पूरा जो भी one, two, three आता है, वो हिसाब रखना आप, ठीक है, चलो, आगे देखो, furan से, furan से किस तरह से prepare किया जा सकता है, देखो, furan में हमारा क्या present होता है, oxygen, अब हमें इस oxygen की जगा क्या चाहिए, NH group चाहिए, तो इसमें हम क्या add करेंगे, NH3 ही add करेंगे, इसके लावा और कोई option है, हमारे पास, नहीं है, तो यह ही add करेंगे हम, अब देखो, यहां से क्या होगा, यह आपका NH में, और H2 में dissociate होगा, यह H2 oxygen के साथ, H2O की form में बाहर और NH यहां पर आकर जुड़ जाएगा, और यह आपका हैं से pyrol बन जाएगा, आवे बास समझ, चलो next देखो थायोफीन से, from थायोफीन, थायोफीन में क्या present होता है, sulfur, इस बार क्या मिलाओगे इसमें, इस बार क्या मिलाओगे, NH3 ही मिलाया जाएगा, अरे हमें NH1 कभी आप यह सोच रहे हों कि sulfur है, तो इस match 2 मिला दे, replace हो जाएगा, pyrol बन जाएगा, pyrol नी, यह furan बन जाएगा, और फिर furan से यह, single step narration कराओ, कैसे कराओगे, देखो, किसी भी चीज को लेकर tense होने की जरूरत नहीं है, थायोफीन में क्या present होता है, आपका sulfur present ह होता है, इस तरह से, ठीक है, यह बात तो पता है, अब इसके बाद हमारा क्या होगा, यहां से इसमें मिलाएंगे NH3, NH3 मिलाने पर किसमें dissociate होगा, यह NH में और H2 में dissociate होगा, अब यह H2 इस, S के साथ, और यह NH यहां, H2, S gas remove होगी, और आपका यहां से क्या बन जाएगा पाइरोल बन जाएगा, ठीक है, यह बन गया आपका हैं से पाइरोल, यह हो गया आपका, last method of preparation, अब इसके बाद हैं इसकी physical properties और chemical properties, chemical properties इसकी थोड़ी सी लेंदी हैं, लेंदी क्यों है, क्योंकि इसमें दो तीन properties मैंने और एड़ किया हैं, इसकी structure की वज़ा से, क्योंकि इ इसमें सबसे पहले तो आप इनका screenshot लो, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, physical properties के बारे में discuss करेंगे पहले, screenshot लीजी इनका, देखे इसमें यह है, इसकी physical properties, physical properties में क्या कहा है, colorless liquid compound है, और smell कैसी है, pungent, तीखी गंद है इसकी, it is solvable in polar as well as non-polar solvent, polar solvent और non-polar solvent जितने भी होते ह इन सब में गुल जाता है, boiling point होता है, इसका 129 degrees Celsius boiling point होता है, यह हैं इसकी कुछ physical properties, अब इसके बाद इसकी chemical properties हैं, तो chemical properties में सबसे पहले देखो aromatic character, मैंने आपको बताया था, जब हमने इसमें हमारा first compound furan किया था, तो इसमें सारी properties मैंने आपको पूरे deeply लिखाई थी, reason भी जाय थे इसके, तो यहां पर मैं सिर्फ इसी तरह से समझाऊंगी, last time पर भी थायोफीन में भी हमने ऐसे देखा था, तो देखो इसमें यह compound कैसा है, cyclic है, cyclic है, चारो तरफ से बंद है, six pi electrons है, two, four, six, six pi electrons है, सारे aromatic है यह और सारे electrons कैसे है, alternate position में present है, और electrophilly substitution reaction शो करता है aromatic होने की वज़े से, और six pi electron होने की वज़े से, और favorable position कौन सी है, attack की है, incoming group की second और fifth, और आपकी third और fourth भी भी attack कर सकता है, लेकिन उसके लिए bulky group present होना चाहिए, in positions पर, ठीक है, तो यह है इसकी कुछ property, आप पहले इनका screenshot लीचिए, फिर हम electrophilic substitution reaction जैसे आपकी halogenation, sulfonation यह ह लेंगे अब, ठीक है, चलिए, पहले आप इनका screenshot लीजे, फिर next हमारी properties की तरफ चलते हैं, देखें इसमें सबसे पहले, nitrogen, nitrogen में क्या करते हैं, हम concentrated H2SO4 की presence में, concentrated HNO3 add करते हैं, pyrol में, और आपका क्या बनेगा, two nitro pyrol आपका बन जाएगा, यहां से, देखें reactions, सबसे पहले हम लेंगे हमारा pyrol, जो कुछ इस तरह से होता है, फिर उसके बाद हम यहां पर अंदर bond show करेंगे, bond मत भूल जाना, वरना गड़बड हो जाएगी, ठीक है, सबसे पहले लेंगे हम concentrated HNO3, फिर उसमें catalyst क्या लेंगे, concentrated H2SO4 लेंगे, और reaction कराएंगे, अब तक बहुत सारी reaction ह करा चुके हैं, ऐसे ही, तो इसमें क्या बन जाएगा, direct बनाएंगे, यह बन जाएगा आपका two position पर NO2 ग्रूप आएगा, और यहां से H2O remove होएगा, ठीक है, यह आप गया बन गया, two nitro pyrol, second देखिए, halogenation कर लो, या फिर friddle craft alkylation देखो, पहले चलो, फिर्डल क्राफ्ट alkylation, इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम pyrol में alkyl halide मिलाते हैं, यह है आपका pyrol, और इसमें क्या मिलाएंगे, alkyl halide, alkyl halide मतलब Rx, catalyst, Lcl3, और यहां से आपका यह alkyl group यहां जुड़ जाएगा, और Hx remove होगा, hydrogen halide आपका remove होगा, और यहां पर आपका R group, अंदर के bonds मत change कर देना, bond अंदर कैसे कैसी रहेंगे, यह बनके आपका 2 alkyl pyrol, ठीक है, अब next, पहलेंगे screenshot love index देखो, reaction number 3, इसमें हम करेंगे acylation, क्या करेंगे, acylation, acylation reaction में हम क्या मिलाते हैं, R, C, O, C, L मिलाते हैं, R, C, O, C, L मिलाते हैं, और catalyst आपका same रहता है, तो यहां से आपका क्या बनेगा, R, C, O, group यहां जुडेगा, और H, C, L इस बार remove होगा, ठीक है, चलिए, यहां पर क्या आजाएगा, C, O, R, यह आपका बन गया, 2-acylpyrol बन गया, 2-acylpyrol, ठीक है, चलिए, screenshot लीजिए, अब इसके बाद halogenation reaction देखते हैं, मैं इनको rough कर रही हूँ, पहले halogenation reaction देखेंगे, फिर, ठीक है, screenshot लो आप इनका, तो देखिए, halogenation, यहां पर हम pyrol में क्या मिलाएंगे, इस बार chlorine मिलाएंगे, और catalyst क्या लेंगे, FECL3 लेंगे, ठीक है, अगर आप यहां पर bromine मिलाओगे, तो यहां FECL3 लेना, ठीक है, चलिए, आप यहां से आगे क्या करेंगे, simply जैसे अब तक reaction हो पाई है, second position पर chlorine और एक HCL remove, तो देखो, अब तो यह हो गई हमारी chlorine के साथ reaction, halogenation, अब अगर हम यहां पर excess quantity में halogen ले ले, तब हमारी reaction कैसे होगी, अगर यहीं हम excess quantity में, अधिक मात्रा में, कोई भी halogen ले ले लेते हैं, तब आपका यहां से बनता है tetra halogen और फिर आपका pyrol, ठीक है, देखे reaction कैसे होगी, अगर हम excess quantity में ले ले, in excess, in excess, अधिक मात्रा में, अधिक मात्रा में जैसे मैं हाँ पर इस बार ले वी हूँ, iodine 4, I2 मैंने हाँ पर लिया, catalyst वही सेम रहेगा, FECL3, अब देखी यह जो आपका catalyst है ना, यह पहले तो आपका 2 और 5 पोजिशन पर जुड़ेगा, अब देखो 2 और 5 पोजिशन पर क्या है, आपका बहुत बड़ा group है, iodine बहुत बड़ा group है, और जब यहाँ पर बहुत बड़ा group है, तो इन iodine का attacks, 3rd और 4 पोजिशन पर भी हो जाएगा, तो यहाँ से यह क्या बन जाएगा, कि आपका NH यहाँ पर आपके I आ जाएगे, और 4 HI रिमूव हो जाएगे, clear है, यह बन गए आपका tetra-idopyrol, tetra-idopyrol, ठीक है, चलिए, next देखते हैं, sulfonation, sulfonation reaction, sulfonation में क्या होगा, यहाँ पर आप concentrated H2SO4 लेते हो, sulfonation, डाल लेना हैं आपड, sulfonation, sulfonation, concentrated H2SO4, catalyst क्या लेते हैं, catalyst भी save लेता है, concentrated H2SO4, यहाँ से क्या बनता है, SO3H, और remove क्या होता है, H2O remove होता है, ठीक है, यह बन गया आपका 2-pyrol-sulfonic acid, clear हैं, चलिए, next देखते हैं, इसकी properties, अब जो एक बाद बताओ, यह जो आपका यह group है, यह किसके साथ similarity शो कर रहा है, यह आपका pyrol, amine के साथ similarity शो करता है, क्योंकि देखो, यहाँ पर NH group जुड़ा हुआ है, आप मेरी बात ध्यान से सुना, मैं आपको जो बता रही हूँ, क्योंकि pyrol के पास NH group है, जो amine के साथ similarity शो करता है, अब इस pyrol के nitrogen के पास दो electrons भी present है, और इस N के पास electrons complete भी है, complete किस तरह से यह कुछ ऐसे है, यहाँ पर कुछ bond इस तरह से बने हुए है, दो electron इसके, दो इसके, दो इसके और दो electron यह रहे, तो आठ electron rule complete है, update rule complete है इसका N का, अब जब N का update rule complete है, update complete है, तो यह Lewis base की तरह वर्क करेगा, किस की तरह वर्क करेगा, Lewis base की तरह वर्क करेगा, लेकिन क्योंकि इसके electron alternate position में present है, यह कह सकते हो, conjugation का एक part है, तो इसी कारण, पायरॉल अपने electrons को donate नहीं करता, और इसी property की वज़े से, पायरॉल एक weak base की तरह वर्क करता है, और weak base होने की वज़े से, यह कह सकते हो, इसका basic character होने की वज़े से, यह कुछ properties में participate करता है, यह कह सकते हो, कि कुछ reactions में participate करता है, अब वो reaction कौन सी होने वाली है, और किस तरह से reaction होंगी, वो सारी चीज़े हम अब देखेंगे, पहले अगर आपने इनका screenshot नहीं लिया है, मैंने अभी जो चीज़ बताईए, आपको लिखा दूँगी, ठीक है, चलिए screenshot लिजे इसका, देखें, मैंने यही चीज़ यहाँ पर लिखी है, similarities with amines, अब यहाँ पर आपका जो भी नंबर बैट रहा हो, मेरे ख्याल से 4-5 जो भी बैट रहा हो, और डाले ना, अब अपनी सीरीज में चलना, अब देखो, यहाँ पर क्या कहा गया है, अब इसके पास अगर फ्री लेक्टरॉन है, अब इसके पास अगर फ्री लेक्टरॉन है, तो वो क्या करेगा, डोनेट करेगा, वाई सिंपल सी चीज है, अगर हमारे पास कोई चीज एक्स्ट्रा है, तो हम उसको क्या कर देते हैं, डोनेट कर देते हैं, ताकि वो किसी के काम भी आजाए, और उसको वेस्ट भी ना हो, ठीक है, अब ये लूइस बेस की तरह वर करेगा, बट जो इलेक्टरॉन है, ये पार्ट है, किसका कॉन्जुकेशन का, ताक्स वाई लेक्टरॉन डोनेटिंग कैपसिटी इस वेरी पूर, कैसी होगी, पूर होगी, या क्या सकते हो, वीक होगी, ठीक है, इलेक्टरॉन डोनेटिंग कैपसिटी पूर होगी, मतलब इस तरह से समझो कि आपके पास कोई चीज है, एक्स्ट्रा है, लेकिन आपके फैमिली मेंबर में वही उसके काम आ सकती है, लेकिन आप कहोगे कि मुझे बाहर देनी है, तो वो कहेगा कि बाहर ना देगे, मैं उसे पने पास रखूँगा, ये मेरे काम आएगी, तो वो चीज आपके घर में ही रहेगी, आपके पास ही रहेगी, तो इसी वज़ा से चो इलेक्ट्रान डोनेटिंग है, आप उसको क्या नहीं कर पाओगे, अच्छे से डोनेट नहीं कर पाओगे, किसी को दे नहीं पाओगे, तो इलेक्ट्रान डोनेटिंग कैपसिटी क्य हो जाएगी इसकी वज़ा से पूर हो जाएगी So it acts like a weak base और इसकी वज़ा से ये कैसा work करेगा? weak base की तरह work करेगा और due to basic character it will participate in falling reaction मैं अब आपको कुछ reaction कराने वाली हूँ जैसे alkylation reaction देखो अब आप बोलोगे alkylation तो हम कर चुके हैं इस बार हम इसमें कोई भी catalyst नहीं लेते हैं और इसमें जो आपकी groups जुडते हैं ये second और fifth position पर नहीं जुडेंगे इस H को replace करेंगे और इसकी जगापर group आकर आपके जुडेंगे ठीक है? तो यहाँ पर हम क्या देखेंगे? सबसे पहले लिखेंगे आपका जो pyrol है Electrons दिखाना ना भूले यहाँ पर है आपका क्या लेंगे? Rx alkylation में alkyl halide लेते हैं न? आप देखें यहाँ से यह वाला HSX के साथ HX की फॉर्म में बाहर और यह alkyl आपका यहाँ जुड़ जाएगा यह हो गई आपकी first reaction ठीक है? यह बन गया आपका n alkyl pyrol n position पर आपका alkyl group जुड़ा है first position पर है alkyl pyrol लिख सकते हो या n alkyl pyrol इसका name आप लिख सकते हैं चलिए screenshot लीज़े मैं इसको rough करूँगी फिर देखें next है acylation reaction acylation reaction में क्या होगा? यह HACL के साथ बाहर और यह RCO group आपका इस वाले n के पास जुड़ जाएगा तो यहां से बन जाएगा आपका यह कुछ इस तरह से n acyl pyrol बनेगा यहां से ठीक है? n acyl pyrol आपका यहां से prepare होएगा next देखो अगर हम यही पर reaction किसके साथ करा दें? आइसिड के साथ करा दें basic character है वही आइसिड के साथ reaction कराएंगे तो यह क्या बनाएगा? यह क्या बनाएगा यहां से? reaction with acid reaction with acid acid के साथ जब हम इसकी reaction कराते हैं तो यहां से सबसे पहले acid क्या ले हम? सबसे पहले acid क्या ले? यह आपका H यहाँ पर हम मान लीजे हमने यहाँ पर HCl ले लिया तो यहाँ से यह देखो यह HCl अब आप सोच रहे होंगे यहाँ से यह HCl यहाँ चला जाएगा और यहाँ के जुड़ जाएगा ऐसे reactions नहीं होंगी यहाँ पर जो reaction होगी आपकी यह कुछ इस तरह से होगी यह वाला H भी इसके साथ जुड़ जाएगा और यह इसके साथ weak bond बनाएगा कैसे कुछ इस तरह से N यह आपका H इस तरह से जुड़ेगा यह bond ऐसे कैसे ही रहेंगे और यह आपका ऐसे chlorine और chlorine कैसे में partial minus में इस से जाकर जुड़ेगा यह आपका बना है pyrolium chloride मैं नहीं लिख देती हूँ इसका थोड़ा डिफरेंट सा है pyrolium chloride चलिए next देखते हैं वही अगर आप इसकी reaction H2SO4 के साथ करके देखें तो क्या बनेगा देखें H2SO4 के साथ screenshot लीजे इसका photofit से पहले आप next देखें H2SO4 के साथ वही अगर हम change कर दें तो यह आपका कुछ ऐसे ही रहेगा बस यहाँ पर आपका HSO4 partially minus बन जाएगा और यहाँ से आपका क्या बन जाएगा pyrolium hydrogen sulfate बन जाएगा next reaction देखिए hydrolysis अगर हम करते हैं इसका मैसी में दिखा रही हूं आपको hydrolysis note करते चलो साथ साथ hydrolysis अगर हम इसका करते हैं hydrolysis hydrolysis water H2O जब हम add करते हैं तब क्या बनेगा यहाँ से बताओ अरे यह आपका dissociate होता है H में और OH में यह H यहाँ पर आकर जुड़ेगा और इस बार यहाँ पर आपका क्या आएगा OH partially minus और इसका name क्या बनेगा comment करके बताओ इसका name इसका name OH है OH के लिए क्या आता है भई hydroxide आता है hydroxide hydroxide clear है next अगर हम यहीं पर HNO2 के साथ reaction करें तब क्या बनेगा बताईए क्या बनेगा HNO2 nitrous acid nitrous acid करो reaction देखो फटा फट nitrous acid HNO2 nitrous acid reaction करो क्या बनेगा HNO2 पहले तो इसको dissociate करना जानो किसमें dissociate होता है OH में और NO में dissociate होता है यह आप देखो यह जो आपका NO है यह इस ह को replace कर देगा और यह आपका यह वाला H और यह वाला OH एक साथ H2O की form में बाहर यह आपका आगया अमीन ग्रूप की similarity जो रिप्रेजन करते हैं उनको लेकर अब यह आपका फिनॉल से भी similarity शो करता है फिनॉल से similarity कैसे शो करेगा अब आपने यहां पर देखा कि यह जो पाईरॉल है यह इस एच को भी donate कर रहा है आपका रियक्ट कर रहा है तो यहां से यह पाईरॉल की तरहा रियक्ट करेगा फिनॉल में भी आपका हो जाता है ना फिनॉल होता क्या है बताओ क्या होता है C6H5OH फिनॉल आपका कुछ इस तरह से होता है यह आपका OH तो यहां से जो यह फिनॉल है यह एच पॉजिटिव आयन भी दे देता है अब देखो इसकी जैसे structure भी कुछ को similar है बंद है इसकी भी structure इसकी भी structure आपकी रखता है और acid character रखने की वज़ा से भी यह क्या करता है यह आपका कुछ reaction रिप्रेजेंट करता है कुछ reactions किस तरह से जैसे मैं भी बताऊंगी और यह चीज मैंने बताईए ना आपको यह प्रॉपर वे में लिखाऊंगी भी अगर आपने इसका screenshot नहीं लिया तो screenshot ले लो इसका मैं इसको रफ कर रही हूं फिर देखो इटकें डॉनेट एच पॉजिटिव आयन और रिप्रेजेंट असीडिक नेचर वही चीज मैंने आपको बताई एच पॉजिटिव आयन को डोनेट करेगा और असीडिक नेचर दिखाएगा इट इस अ गुड़ आसेडिक अब देखो जब यहां से एच पॉजिटिव आयन डोनेट करेगा तो यहाँ पर आपका बनेगा नेगिटिव आयन यहाँ पर आपका बार्सटिल नेगिटिव बन जाएगा जो आपको यहां पर करी यहां पर यहां पर अपर हमने 远न इसकी खीडिटिव और ओड्еть तरह ने पर दीष्ट नहीं है तो उसको हम छोड़ देते हैं नए हम सारी चीज बैलंस करके चलते हैं अब वहीं हिसाथ करके साथ बना लेता है ठीक इसी तरह से हमारा पयरल्ओल भी रियाक्ट करेगा फिनॉल के तरह जैसे फिनौल आप बेस के साथ react करके salt बनाता है ठीक सी तरह से पाइर ओल को भी करना होगा ये सकी मजबूरी है करना ही होगा इसको हम लेते हैं बेस के ओ एच रियक्शन करते हैं हमारी जैसे अब तक similar reaction होती आईए यहाँ पर आपका के आजाएगा और हो जाएगा ये तो हम पहले भी कर चुके हैं कहां किया है सबसे पहली reaction आज हमने यही किया है बस इसको थोड़ा सा पलट देना ठीक है चलो ये होगे first reaction next देखो rhymer time and reaction rhymer time and reaction second name reaction है rhymer time and reaction इसमें क्या लेते हैं हम इसमें हम लेते हैं chloroform और base और उसकी reaction कराते हैं pyrol के साथ लिखिए यहां से pyrol pyrol लिखिए यह आगया pyrol फिर लेंगे हम chloroform जो होता है CHCl3 फिर हम लेते हैं यहां से क्या लेते हैं naoh base और naoh कितनी quantity में लेते हैं 3 में ताकि हम यहां से naCl remove कर सकें ठीक है यहां से एक तो 3 naCl हो गया remove आप देखना ध्यान से क्या देखोगे आप ध्यान से यह हमारे जो 3 oh हैं यह मैं इस तरह से लिख लूँ इनको नीचे space कम है इसलिए थोड़ा उपर समझा रही हूं आपको ठीक है तो देखो यहां से एक एच टू ओ तो यह remove हो गया एक एच टू ओ तो यह remove हो गया वही क्या बचा एक OH और एक यह वाला H यह और यह कितने हो गया वन एच टू ओ यह हो गया और वन एच टू ओ यह हो गया एक आपका 2H टू O remove हो गया अब क्या बचा यह वाले यह चीज बची यह वाली जो ring है N के साथ एक CH बचा और यह के O बचा तो यह आपका second position पर पायरॉल की second position पर attack कर देंगे और यहां से आपका कुछ group इस तरह से बन जाएगा ठीक है यह आपका group इस तरह से बनेगा कुछ बताओ अब देखो मुझे एक चीज बताओ कि आपको यह reaction कुछ अलग नहीं लगी है बताओ मुझे खुद खुद बताओ कि reaction थोड़ी different नहीं लगी आपको कि देखो मैं आपको बताती हूँ different क्या है इसमें different मैंने अभी आपको यह चीज बताई कि यहां से यह H positive ही जुड़ेगा आकर तो क्या यह आपका CH group यहां N के पास नहीं जुड़ना चाहिए था वो तो सही जुड़ा है लेकिन आपने जो H remove किया है यहां से वो H remove होगा इधर से कि इधर से यहां से remove होगा ठीक है clear है अब आगे बास समझ तो यहां से यह वाला H और यह वाला H remove होगा क्यों remove होगा यह क्योंकि जहां incoming group जुड़ता है वहां हमें जगा भी तो करनी होती है इसलिए हम वहां से यह वाला H और यह वाला OH H2O के साथ बेज़ेंगे ठीक है चलिए यह बन गया आपका हैं से 2 aldehyde pyrol बना है यह हो गई आपकी rhyme and time reaction next देखिए इसमें call based shimpt reaction space नहीं है इसमें इसको rough कर रही हूँ मैं देखिए next है आपकी call based shimpt reaction call based shimpt reaction में आप carbon dioxide के साथ और base के साथ react करते हैं और यह reaction होती किस तरह से है बिल्कुल simply तरह से आपकी reaction होगे यहाँ पर आपका incoming group जुड़ेगा देखो मैं बताती हूँ कैसे जुड़ेगा यह देखो यहाँ से ये वाला h ये वाला h इस oh के साथ remove पहले मैं जो चीज remove करनी है वो कर लेती हूँ यहाँ से आप h2 remove करेंगे अब देखना यहाँ से हम एक bond dissociate करेंगे यह bond आपका dissociate होगा कुछ इधर और यहाँ पर आपका क्या बनेगा यहाँ पर आपका oxygen पर negative charge आ जाएगा oxygen पर आएगा negative charge और जब हम यहाँ से dissociate करते हैं तो कैसे बनता है na positive और oh negative बनता है न तो यह na इस oxygen पर जुड़ेगा और यह पूरा का पूरा group यहाँ पर आपर जुड़ जाएगा ठीक है तो यहाँ से आपका यह क्या बन जाएगा यहाँ से आपका यह NH ऐसा का ऐसा ही और यहाँ पर आपका जुड़ेगा excide C double bond O और excide O N A अब इसके बाद हम क्या करते हैं इसमें एक HCl मिलाते हैं एक बार acid मिलाते हैं और जब हम acid मिलाएंगे तो यह NaCl के साथ NaCl की form में बाहर और यह आपका H यहाँ पर आकर जुड़ जाएगा यह आपका group C यह double bond O और यह OH combine करके लिखूँ तो क्या जाएगा यहाँ पर C double O H तो यह two position पर carboxylic group आ जाएगा तो two carboxylic acid pyrol या pyrol two carboxylic acid इसका name हो जाएगा तो इसके साथ हो गई यह आपकी reactions अब इसके बाद हैं आपके uses तो uses में यह जो सारी चीज़े हमने prepare की हैं यह लिख सकते हैं in preparation of यह अभी जो बनाया pyrol two carboxylic acid in preparation of pyrol two aldehyde pyrol two carboxylic acid यह जो जतनी भी चीज़ें हमने अभी इसमें prepare की हैं यह सारी चीज़े इसके uses में आप लिख सकते हैं ठीके अगर पहले आपने इसका screenshot ने लिया और एक अलग से uses में आपको इसका बता देती हूँ कि यह pain killer के तौर पर भी इसका use किया जाता है pain killer के तौर पर भी इसका एक use किया जाता है क्या आते हैं इसके uses में include होता है ठीक है चलिए यह तो हो गई आपके pyrol की बाद सबसे lengthy topic था आपका pyrol इस chapter का तो बाकी चीज़े करेंगे next time पर अभी आपके दो topics और रह रहे हैं इसमें वो करेंगे next step पर और अगर आपको किसी भी चीज़ से related कोई भी questions पूछने होते हैं तो आप Instagram पर पूछ सकते हैं Instagram ID है physics underscore guru underscore India जो भी questions है आप यहाँ पर put up कर सकते हैं ठीक है message कर लीजे बस आपको answer दे दिये जाएंगे ठीक है और telegram channel join करने के लिए play store से telegram install कीज़े उस पर अपनी ID बनाईए और search कीज़ेगा physics guru India आपको channel मिल जाएगा जहाँ आप join हो सकते हैं daily classes के notification link के साथ आपको वहाँ पर इस लिए जाते हैं ठीक है चलिए मिलते हैं next time पर आगे के topic के साथ आज के लिए इतना ही thank you so much